Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि generic medicine क्या होता है और brand medicine क्या होता है और दोनों में क्या अंतर है और दोनों का डोज में क्या अंतर होता है और दोनों के प्राइस में इतना डिफरेंस क्यों होता है, generic medicine सस्ता होता है, brand medicine इतना महंगा क्यों होता है और दोनों में कौन सा ज़्यादा इफेक्टिव होता है, तो इसके ऊपर हम लोग डिटेल में जानेंगे। Brand medicine क्या है? ठीक है, कोई भी दवा जो होता है वो दवा के अंदर जो सॉल्ट होता है वो इम्पोर्टेंट होता है। तो जब कोई फार्मा कंपनी किसी नए मेडिसिन या नया सॉल्ट का खोज करती है, फिर उसको खोज जो करने के बाद जो है उसको पेटेंट करवाती है ताकि कोई दूसरा जो है उस दवा का कॉपी ना कर सके। तो जब वो पेटेंट करवाती है तो उसको वो अधिकार मिल जाता है कि उसको अपने नाम से बेच सके। तो फिर क्या करता है, उस सॉल्ट को जो होता है, जो मेडिसिन होता है, उसको अपना ब्रांड नेम देता है, अपना नाम दे देता है वो दवा कंपनी। तो फिर उसको जो हम brand medicine बोलते हैं। जैसे कि आपका क्रोसिन हो गया, जैसे डोलो हो गया, जैसे कि आपका पैरासिप हो गया, तो ये सब क्या है कि brand medicine है, क्योंकि उसके अंदर जो सॉल्ट होता है वो पैरासीटामोल होता है। generic medicine होता है वो अपने ब्रांड नेम से नहीं बेचती है, वो सिर्फ सॉल्ट के नाम से बेचती है। तो वो बेचती ऐसे है कि जब कोई दवा जो दूसरी फार्मा कंपनी होती है जो उसको इनोवेट करती है, उसको कुछ लॉयल्टी पे करती है। लॉयल्टी पे करने के बाद उसको जो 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 इनोवेट की हुई कंपनी है उसको अधिकार दे देता है बेचने का। तो फिर वो दवा कंपनी जो है तो सॉल्ट के नाम से मार्केट में बेचती है। तो इसी होता है generic medicine, जो सॉल्ट के नाम से बेचती है उसको बोलते बोलते हैं हम generic medicine, और जो किसी दवा कंपनी जो है अपने नाम से बेचती है उसको बोलते हैं हम brand medicine. दोनों में अंतर क्या है? तो दोनों में कोई खास अंतर नहीं होता है। generic medicine हो चाहे brand medicine हो, दोनों में प्राइस का अंतर होता है और थोड़ा बहुत नाम का अंतर हो सकता है, लेकिन दोनों में एक ही सॉल्ट केमिकल होता है और दोनों का इफेक्टिव जो है वो दोनों सेम इफेक्टिव होगा हमारे शरीर में। चाहे डोज ले लो, चाहे आप क्वांटिटी ले लो, चाहे क्वालिटी ले लो, सब कुछ सेम हो सकता है। साइड इफेक्ट भी सेम होगा, लेने का तरीका भी सेम होगा, डोज सब कुछ सेम हो सकता है। बस ये है कि दोनों में या तो जेनरिक और ब्रांड में या कलर में अंतर हो सकता है, प्राइस में अंतर हो सकता है, या तो फिर आपका फ्लेवर में अंतर हो सकता है, लेकिन दोनों को जो है सेमी स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल से गुजरना पड़ता है बनाने के लिए। Brand medicine कॉस्टली क्यों होता है? तो brand medicine को जैसे जो ड्रग बनाती है, जो खोज करती है, उस पर आपको खोज करने में, रिसर्च करने में जो है काफ़ी सारा मैन पावर लगता है, तो उस पर पैसा खर्च होता है, पेटेंट करवाने में पैसा खर्च होता है, फिर मार्केटिंग करने में उसको जो है पैसा खर्च होता है। तो इसलिए जो brand medicine होता है वो थोड़ा कॉस्टली होता है, क्योंकि वो दवा पे जो बनाने वाली कंपनी होती है उस पर ज़्यादा खर्च करना पड़ता है उसको मार्केटिंग से लेकर के बनाने तक का। और जो generic medicine होता है वो सिर्फ सॉल्ट के नाम से बेचती है, तो उसको जो है सिर्फ अधिकार मिलता है उसको सॉल्ट के नाम से बेचने का, तो उसको मार्केटिंग, रिसर्च और पेटेंट वगैरह पे खर्च नहीं होता है, वो सिर्फ उसको जो मैन्युफैक्च-, मैन्युफैक्चरिंग होता है वो कॉस्ट उस पर लगता है। तो इसीलिए जो वो कॉस्ट जो है generic medicine होता है थोड़ा सस्ता होता है।
लेकिन कई ये देखा गया है कि generic medicine जो होता है वो थोड़ा कम क्वालिटी का जो है, कुछ रिपोर्ट में आया कि कम क्वालिटी का जो है होते हैं, और जो brand medicine होता है थोड़ा क्वालिटी वाइज अच्छा होते हैं। और जो डॉक्टर वगैरह जो होता है वो ज़्यादातर brand medicine ही लिखते हैं। अब दवाई के पर्ची पे दवाई का जो सॉल्ट का नाम नहीं ना लिख करके दवाई का नाम लिखते हैं। जैसे कि आपका हो गया डोलो हो गया, तो दवाई डॉक्टर पैरासीटामोल नहीं लिख करके उस पर डोलो लिख देते हैं, तो ये हो गया brand medicine. लेकिन अगर पैरासीटामोल सिर्फ लिखेगा तो वो होगा generic medicine. तो इस तरह का हो गया आपको जेनरिक और ब्रांड में अंतर। तो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।